आप सभी को नमस्कार। आज का चमत्कार सुनने से पहले आइए सुने आज का AMMABHAGAVAN का चिंतन। आंतरिक बदलाव संभव है, परंतु आपके द्वारा नहीं। अनुग्रह ही बदलाव ला सकता है। और अब आज का चमत्कार। बेंगलुरु से मैं प्रिया हूँ। 2007 में मेरे पति ने यूएसए जाने के लिए एच वन वीज़ा के लिए अर्जी दी थी, परंतु उस वर्ष वो स्वीकार हो जाएगी उन्हें ऐसी आशा नहीं थी। मैंने उन्हें चैलेंज किया कि मेरे AMMABHAGAVAN अवश्य उनकी मदद करेंगे। यहाँ पर यह भी बता दूँ कि हमें बिल्कुल पता था कि हमारे ऊपर 30 लाख के कर्ज के बोझ को संभालने में मदद करने के लिए सिवा उनके और कोई नहीं था। मेरे भगवान की कृपा से उनका वीज़ा स्वीकार हो गया। हम लोग वैश्विक मंदी के बीच सन 2008 में अटलांटा पहुँचे। बहुत से लोग यूएसए में ऐसे मौके की लालसा लिए बैठे थे और वहीं बहुत से नौकरियाँ खो देने के बाद वापस भारत आ रहे थे, परंतु श्री AMMABHAGAVAN ने हमें यूएसए में 10 साल तक रहने का मौका दिया। हमने अपने सारे कर्ज चुका दिए और साथ ही इतना पैसा बचा लिया कि अपने पैतृक शहर में एक संपत्ति भी बना ली, जो हमें किराए की आमदनी देती है। पूर्ण बाहुल्य और समृद्धि के साथ हम 2019 में भारत वापस आ गए। अब हम सुखपूर्वक बेंगलुरु में बस गए हैं। मेरे भगवान नकारात्मक घटनाओं को सदैव सकारात्मक मार्ग में बदल देते हैं, जिससे हम जीवन में नई ऊंचाइयाँ हासिल कर पाते हैं। मैं हमेशा अपने भगवान से एक ही प्रश्न करती हूँ, मैं आपके लिए इतनी खास क्यों हूँ, जबकि मैं कुछ भी तो नहीं करती और मैं बिल्कुल अयोग्य हूँ। मैं केवल उनके दिव्य अनुग्रह के सागर में डूब जाना चाहती हूँ। श्री AMMABHAGAVAN का सानिध्य कितना आनंददायक है। मेरा बेटा ध्यान 9 साल की उम्र में भयंकर, बहुत ही भयंकर दमा से पीड़ित था।
उसका जीवन बस स्टेरॉइड्स और न्यूबलाइजर के इर्द गिर्द केंद्रित था। एलोपैथी और होम्योपैथी दोनों ही उसको पूरी तरह ठीक नहीं कर पाए। कल की आज्ञा के दौरान श्री अम्मा ने मुझे सत्कर्म अर्जित करने के लिए अन्नदान करने को कहा। मैंने हवन के दौरान श्री अम्मा के आदेश का पालन किया। सत्यलोक में गोल्डन रॉक पर जब मैं अपने बेटे की सेहत के लिए प्रार्थना कर रही थी, मेरे AMMABHAGAVAN ने मुझे आयुर्वेदिक चिकित्सा कराने का मार्गदर्शन दिया। दो महीने में चमत्कारिक रूप से ध्यान की रोग प्रतिरोधक शक्ति, इम्यूनिटी में आवश्यक वृद्धि हो गई। मैं हमेशा हैरान होती हूँ, मेरे इष्ट मेरे हर एक प्रार्थना पूरी करते हैं। वो मुझे कितना प्यार करते हैं। श्री AMMABHAGAVAN के चरण कमलों में सर्वदा प्रणाम।